अक्सर कई बार ऐसा होता है कि हम थोड़ा सा काम करने के बाद ही बहुत लेज़ी, थकान और डिप्रेस सा फील करते हैं, बट हमने कभी इन चीज़ों का रीज़न जानने की कोशिश नहीं की कि अक्सर हम सभी लेडीज़ के साथ ये प्रॉब्लम क्यों होती है। मेरे मायने से अक्सर 90% लेडीज़ के साथ ये प्रॉब्लम होती है और इस वीडियो में आज वही डिस्कस करने जा रही हूँ। आई होप ये आपको पसंद भी आएगा और हेल्प भी करेगा। Hello and welcome back to my another video. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो आज का ये वीडियो सभी वुमेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, स्पेशली चाहे वो वर्किंग हो या फिर वो होम मेकर हो, जो आपकी बोरिंग और डिप्रेस लाइफ को हैप्पी बनाने में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। हम लेडीज़ की अक्सर ऐसी आदत होती है कि किसी ने अगर कुछ कह दिया तो वो हम दिल से लगा लेते हैं और 90% लेडीज़ के साथ अक्सर ये होता है और सारा दिन काम करते करते भी वही माइंड में चलता रहता है कि उसने ऐसा क्यों कह दिया, किस रीज़न से कहा। देखिए, अगर आप मेरी माने तो कहने वाला तो कहकर चला जाता है, उसका कुछ नहीं जाता है, बट वो बात हमारे लिए भूलना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। और हो सकता है कि वो आपको बोल के गया है और वो ये बात भूल भी गया हो, लेकिन आप उसी चीज़ को लेकर परेशान होते रहते हैं, आपकी हेल्थ डिस्टर्ब होती रहती है। तो ट्राई कीजिए, आपके काम की बात है तो उसको रखिए, अदरवाइज़ उसको इग्नोर करके चिल कीजिए। तो अपनी लाइफ में हैबिट डालिए इग्नोरेंस की, जो आपको बहुत ही फ़ायदा देगी। दूसरी जो हमें आदत को ड्रॉप करना चाहिए वो है अननेसेसरीली गॉसिपिंग। यानी कि ज़्यादातर आपने देखा होगा कि औरतें आपस में बातचीत करना शुरू जब करती हैं ना, तो उन्हें पता नहीं चलता कब वो बातें किसी तीसरे की चुगली निंदा में कन्वर्ट हो जाती हैं। और जब वही चुगली वाली बातें बढ़ा चढ़ाकर उस इंसान के सामने आ जाती हैं जिसके बारे में आप बात कर रहे होते हैं, तो सोचिए आपकी इमेज कितनी ख़राब होती है, रिलेशन ख़राब होता है और कितनी ना जाने प्रॉब्लम जो है आपके फ्यूचर के लिए क्रिएट हो जाती हैं। तो हैप्पी और प्लेजेंट लाइफ अगर चाहिए, इन फालतू और बेकार की चीज़ों को छोड़कर आप अपने और अपने परिवार की तरफ ध्यान दीजिए। तीसरी आदत जो हमें बदलनी होगी हमेशा के लिए वो है कि हमेशा ना हम लोग अपनी डेस्टिनी को ब्लेम करते रहते हैं। बहुत से लोगों को देखा है मैंने अपनी लाइफ में कि ऊपर के लोगों को देख के ना हमेशा रोते रहते हैं कि हमारी किस्मत अच्छी क्यों नहीं है, ये लोग इतने सुख चैन से रहते हैं, इतना पैसा है, सब कुछ है, तो हम गरीबी में क्यों जी रहे हैं। अरे हमें क्या पता उनकी लाइफ में सुख चैन असल में है भी या नहीं।
एक कहावत तो आपने सुनी ही होगी कि दूर के ढोल हमेशा सुहावने लगते हैं। तो आप दूसरों की तरफ ध्यान ना देके ना अपनी किस्मत को दोष देने की बजाय जो आपके पास छोटी छोटी चीज़ें हैं उनमें हमेशा खुश रहना सीखिए, बजाय उसके कि आप फ्यूचर को लेके परेशान रहें। आप मेहनत से जो चीज़ हासिल करना चाहते हैं आप उसके लिए मेहनत कीजिए, किस्मत को दोष ना दीजिए, जिससे कि आप खुश रहना अपने आप में सीख जाएंगे और फालतू में टेंशन जो है ना अपनी डेस्टिनी को ब्लेम कर करके नहीं लेंगे। हमें हमेशा अपने से नीचे वाले लोगों को देख के मोटिवेट रहना चाहिए, छोटी-छोटी खुशियों में खुश रहना चाहिए, ना कि किस्मत को दोष देने के चक्कर में वो छोटे-छोटे जो पल है ना वो भी हमारे हाथ से ना फिसल जाएं। तो please stop always blaming your destiny. Number four, leave thinking continuously about others. तो सबसे पहले आप दूसरों के बारे में सोचना बंद कीजिए कि लोग क्या कहेंगे। आप भी सिर्फ अपनी पसंद नापसंद के बारे में ही सोचिए। जो आपको अच्छा लगता है वो कीजिए, जिससे आपको खुशी मिलती है, ना कि उससे जिससे लोग खुश होते हैं। देखिए, लोग तो कभी खुश नहीं होते। आप अपने परिवार से ही अंदाज़ा ले लीजिए कि घर में अगर दस सदस्य हैं तो सबके सोच विचार अलग-अलग हैं, तो सबको खुश हम लोग नहीं कर सकते। हाँ, परिवार है तो ज़रूर से खुशी का ध्यान रखने की ट्राई कीजिए, बट ध्यान रहे उसके चक्कर में आप खुद की खुशी को ना भूलें। तो सबसे पहले आप खुद के बारे में सोचना ज़रूर से शुरू कीजिए, तभी आप अपने परिवार को खुश रख पाएंगे। और जब आप बेकार की तनाव मुक्त बातों को इग्नोर करके आगे बढ़ना सीख गए तो समझ लीजिए आपका जो मन है वो आपके कामों में लगना शुरू हो जाएगा, बजाय उसके कि फालतू की सोच विचार करें। तो सबसे पहले अपने माइंड को कंसंट्रेट रखना बहुत ज़रूरी है। अगर हमारा माइंड कंसंट्रेट रहेगा तो हम कोई भी काम अगर कर रहे हैं ना, उसमें काम की एफिशिएंसी बढ़ेगी, क्वालिटी भी अच्छी होगी और काम को करने में ज़्यादा हमें टाइम नहीं लगेगा। सपोज़ अगर हम किचन में काम कर रहे हैं, हमारा ध्यान कहीं और है, तो उससे क्या होगा, हमारे काम करने का जो टाइम पीरियड है वो भी बढ़ जाएगा और एफिशिएंसी भी कम हो जाएगी। तो बेटर है अपने माइंड को कंसंट्रेट रखिए, ज़्यादा बेफालतू की बातों में अपने माइंड को व्यर्थ ना जाने दीजिए। कई बार हम बच्चों को लेके या फिर अपने फ्रेंड्स के साथ घूमने चले जाते हैं कहीं पार्क वगैरह में, तो आते जाते कुछ लोगों की ना आदत होती है रॉन्ग कमेंट पास करने की। फॉर एग्जांपल, हमारे कोई बॉडी शेम के बारे में बात कर जाए कि हम कितने मोटे हैं या कितने पतले हैं, तो वो चीज़ हमें बुरी लगती है और हम लोग डिसअपॉइंट हो जाते हैं। तो आप डिसअपॉइंट बिल्कुल भी मत होइए। अगर आपको लगता है कि वो जो बोल कर गया है, जाने अनजाने में सही बोल कर गया, तो आखिर वो आपको मोटिवेट करके गया है, ना कि वो आपको डिसअपॉइंट किया है। तो आप उसको एज अ पॉजिटिव चैलेंज लीजिए और अपने अंदर वो चेंजेस लाने की कोशिश कीजिए। तो मानिए कि आप किसी की भी बात का कभी भी बुरा नहीं मानेंगे और अपने हेल्थ की तरफ ऑलवेज ध्यान देंगे। जब हेल्थ की बात आती है तो अक्सर हम लेडीज़ अपने बैलेंस फूड को लेना इग्नोर करती हैं। आपने नोट किया होगा, जब भी हम लोग होम कुक्ड फूड खाते हैं, फ्रूट्स खाते हैं, तो एनर्जेटिक फील करते हैं और घर के कामों को फटाफट करने की क्षमता रखते हैं। ऑन दी अदर हैंड जब हम बाहर से खाना ऑर्डर करते हैं तो जल्दी ही फैटीग, सुस्त फील करते हैं, क्योंकि बाहर के खाने में बहुत कुछ प्रिजर्वेटिव्स, कैसे कैसे मसालाज यूज़ होते हैं, वी डोंट नो, जो कि हमारी हेल्थ को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करते हैं, हमें डिप्रेस करते हैं। तो उससे बेटर है कि हम लोग घर का बना अपना nutrient, protein rich fruits and foods खाएं, जो हमारे एनर्जी लेवल को ऑलवेज बरकरार रखे। एक सबसे बुरी आदत जो आजकल सभी लोगों में देखी जा रही है वो है लेट नाइट स्लीपिंग की। मोस्टली हम लोग सोने से पहले बेफिजूल में ही ना फ़ोन स्क्रॉल करते रहते हैं, ना जाने सोशल मीडिया पे, Instagram पे घंटों घंटों बैठे रहते हैं, टाइम का पता ही नहीं चलता और हम लोग सोने में लेट हो जाते हैं, जिसके कारण हमारी जो नेक्स्ट मॉर्निंग होती है वो बिल्कुल लेज़ी जाती है, फैटीग जाती है। क्योंकि अगर नींद ही पूरी नहीं है तो हमारा अगला दिन कहाँ से अच्छा होगा। नींद अगर पूरी है, टाइम पे हमने ली है, तो नेक्स्ट हमारी जो मॉर्निंग होगी वो बिल्कुल तरोताज़ा रहेगी, जिससे आप फ्रेश फील करेंगे, स्किन, हेयर ऑलवेज ग्लो करेंगे और एनर्जी लेवल जो है ऑलवेज आपका पीक पे रहेगा। ये बात आपकी, आप मेरी हमेशा ध्यान रखिएगा और नोट करके ज़रूर देखिएगा। और एक आदत और छोड़िए, वो क्या कि खाली अपने आप को ना कभी भी आप रहने मत दीजिए। कीप योर सेल्फ ऑलवेज बिजी। आपको रिलीजन बुक पढ़ना पसंद है, म्यूज़िक सुनना पसंद है, आपके इंटरेस्ट की कोई भी चीज़, फिर चाहे वो ये ही क्यों ना हो कि आपको बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करना बहुत पसंद है, तो जो आपको अच्छा लगता है वो कीजिए, बट घंटों घंटों फ़ोन पे बातें करके टाइम वेस्ट मत कीजिए। अपने मानसिक तनाव को हमेशा दूर रखिए। पॉजिटिव एटीट्यूड लाइफ में बहुत ज़रूरी है। छोटी मोटी चीज़ें, दुख सुख तो चलता रहता है। कुदरत का नियम है, सुख आया है तो दुख भी आएगा, दुख आया है तो सुख भी ज़रूर आएगा। बट मैटर ये करता है हम उन परिस्थितियों का किस एटीट्यूड से सामना करते हैं। लाइफ में कितनी भी बड़ी बात क्यों ना हो जाए, उसे पॉजिटिविटी से हैंडल करने का ट्राई कीजिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात जो मैंने नोट की है, शायद आपने भी की हो, जब हम किसी से मिलते हैं या फ़ोन पे बात करते हैं, हाल चाल पूछते हैं, तो आगे से सुनने को मिलता है रिस्पॉन्स में कि बस ठीक नहीं है, आज ये हो गया, कल वो हो गया, कुछ तो कुछ नेगेटिव अप्रोच ही मिलता है।
तो लोगों में ये आदत बन जाती है कि कुछ भी अच्छा ना बताने की, फिर चाहे उनकी लाइफ में कितना ही अच्छा क्यों ना चल रहा हो, यही कहते सुनेंगे कि आज ये हो गया, वो हो गया, ऑलवेज नेगेटिव। तो इस आदत को बदलिए और ये कहना शुरू कीजिए कि भगवान की दुआ से सब अच्छा है। तो यकीन मानिए, अगर आपकी लाइफ में थोड़ी सी भी प्रॉब्लम है ना, तो भगवान की दया मेहर ज़रूर बरसेगी। ऐसा पॉजिटिव एनवायरनमेंट रहना हमारी लाइफ में, हमारी हैप्पी लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जिसको आज के चलते टाइम पे ना हम सब लोग इग्नोर कर रहे हैं और अपनी लाइफ में डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे हैं। तो आई होप आप लोगों को वीडियो से कुछ motivation मिला होगा। देखने और सुनने में ये चीज़ें छोटी-छोटी सी हैं, बट अगर हम इन चीज़ों को फॉलो करें ना, तो ये हमारी लाइफ को बहुत ही ज़्यादा प्लीजेंट और खुशनुमा बना सकती हैं। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। फर्स्ट टाइम विजिट किया है चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए।